दोस्तों अभी तक हम लोग ने Adobe Illustrator को काफी डिटेिल में स्टेडी कर लिया हुआ है हमने Illustrator को बिललकुल बेसिक से स्टार्ट किया और आहस्ता हम ना सिर्फ उस के तमाम फीचर्स को एक्सप्रोर करते गए बलके हमने Illustrator में बहुत ही इन्टरस्टिंग चीज़ें भी क्रियेट करने की कोशिश की तो दोस्तो अब बारी है एक नए सौफ़ेर की जिसका नाम है अडोबी फोटोशॉप जी हाँ अडोबी फोटोशॉप से तमाम लोग वाकिफ हैं और मुझे मालूम है कि आप लोग फोटोशॉप सीखने के लिए बेताब होंगे दोस्तो फोटोशॉप ग्राफिक डिजाइन के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टन्ट और मुफीज सौफ़ेर है तो चले अब हम स्टार्ट करते हैं अडोबी फोटोशॉप और इस लेसन में मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि अडोबी फोटोशॉप का इंटरफेस क्या है और उसमें कौन से इंपॉर्टन्ट चीजा मौजूद है तो चले चलते हैं अडोबी फोटोशॉप की तरफ दोस्तो फोटोशॉप को उपन करने के लिए हम टास्पर पर जाके इस ब्लू कलर के आईकॉन को क्लिक करेंगे और यह देखें फोटोशॉप जो है यह आपके सामने उपन होने लगा दोस्तों ये Photoshop की वो first picture है जो आपके सामने आती है जब आप Photoshop को open करते हैं ये वो first interface है जो आपको देखने को मिलेगा ये दोस्तों इसमें कुछ दो तीर important चीज़े हैं जिनको मैं जरा आपको बताता चलूँ सबसे पहले ये आपके सामने एक button है recent के नाम से दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये एक file जो मैंने कुछ देर पहले बनाई थी ये यहाँ पर recent के button के साथ आपको show हो रही है ये basically आपने जो पिछला काम पिछली जो file create की होती है Photoshop में वो आपको यहाँ पर देखने को मिलती है इसके लावा ये एक important चीज है create new इसके उपर आप जैसी click करेंगे तो new document लेने के लिए जितनी भी important settings हैं जिसना आपने illustrator के अंदर भी देखा था कि हम control and press करते थे ये create new पे click करते थे तो new document की जो settings हैं ये सारी हमारे सामने open हो जाती थी इसी तरह से यहाँ पर हमारे सामने new settings की एक doc open हो गई है इसको हम बाद में detail में देखेंगे इसके लावा ये open का एक button है जिसको click करके आप कोई J-Pag कोई picture या कोई graphics या कोई भी चीज़ आप directly यहाँ पे Photoshop में open कर सकते हैं तो चलने दोस्तों मैं आपके लिए यहाँ पे create new पे जाके एक document लेता हूँ और ये इस वक्त अब आपके सामने जो interface आ चुका है ये actual main interface है Adobe Photoshop का दोस्तों आप लोग एक बात notice कर रही होंगे कि Photoshop के इस interface में और Illustrator के interface में जो आपने काफी detail में देखा है कुछ ज़्यादा difference नहीं है जिस तरह से Illustrator में हम ने देखा था यहाँ पे उसी तरह से Photoshop में हमारे पास एक main menu है इसके लावा हमारे पास यह यहाँ पे sub menu है यह left side पे हमारे पास एक tool bar हमें नज़र आ रही है यह है हमारा canvas बस illustrator में हम इसको artboard के नाम से जानते हैं जैसे कि काफी detail में मैंने आपको artboard study करवाया था और यह right side पे अगर हम आएं तो यह मजीद कुछ options जो हैं यह हमारे पास मौजूद है तो चलने जरा detail में देखते हैं थोड़ा सा main menu को इसके लावा export करने की आपके पास option है इसके लावा आप जो है वो अगर exit करना चाते हैं यानि कि directly अगर आप software को बंद करना चाते हैं तो यह कुछ important options इस तरह की यहां पे आपको मिलेंगी इसके लावा edit में अगर आप आएं तो यहां पे यह edit के हवाले से कुछ important options है अच्छा दोस्तों यह main menu में एक image के नाम से button है यह illustrator के अंदर मौझूद नहीं था और यह वो चीज़ है जो के Photoshop को illustrator से थोड़ा सा different बनाती है जैसा कि हम लोग जानते हैं कि Adobe Photoshop जो है यह image based software है लहाज़ा यह image वाला जो button है यह हमें Photoshop में मिलेगा, illustrator में नहीं मिलता इसके अंदर image के हवाले से कुछ options हैं जो के हम बाद में study करेंगे इसके लावा यह layers के नाम से यहां पर एक मजीद button है यह भी एक ऐसी चीज़ है जो के Photoshop में हमें काफ़ी detail में देखने को मिलती है illustrator में layers होती तो हैं लेकिन उनका इतना ज्यादा use नहीं होता जबकि Photoshop में हम जो भी काम करेंगे वो हमें करना ही layers के अंदर पढ़ेगा इसके साथ साथ यह type यह आप illustrator के अंदर भी देख चुके हैं यह text के हवाले से कुछ options हैं इसके बास select यह भी एक बिल्कुल generic सा हमारे पास button है filter दोस्तों यह images के हवाले से photographs के हवाले से कुछ filters हमारे पास यहां पे मौजूद है इस filter gallery को भी हम बाद में detail में study करेंगे इसी तरह से हमारे पास यहां पे view की काफ़ी सारी options हैं zoom in, zoom out, fit on screen वगएरा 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 इनको भी हम देख सकते हैं इसके इलावा अगर हमें rulers वगएरा नहीं मिल रहे हैं वो अगर हमें चाहिए हैं तो हम यहां से आके choose कर सकते हैं और window की option जैसे मैंने आपको illustrator में बताया था जैसे जैसे different tools के उपर click करता जाते हूं तो यह आपके पास उपर जो sub menu है इसके अंदर options में हो चेंज होती जा रही है तो जैसे जैसे आप यहां पर tools चूस करते जाएंगे और उन पर काम करते जाएंगे वैसे वैसे उनके accordingly यहां पर sub menu में आपके पास options आती जाएंगे toolbar जिसना से हमारे पास illustrator में मौझूद थी इसी जैसे हमारे पास photoshop में मौझूद है फर्क सिर्फ इतना है कि कुछ tools हमारे पास यहां पर different है और कुछ tools हमारे पास यहां पर वही हैं जो के illustrator के अंदर भी मौझूद थे जैसे कि आप देख सकते है pen tool की option हमारे पास यहां भी है hand tool की option है shape tool है color palette है हमारे पास यहां पर जिसना से illustrator में भी थी जबके कुछ tools ऐसे हैं जो के illustrator में नहीं थे इन tools को हम आने वारे lectures में detail में study करेंगे यह मैं आपको बता चुकर हूँ कि यह आपका है जी main canvas जिसना से illustrator के अंदर हमारे पास art board था और उसका हमने काफ़े detail में study किया था इसी तरह से हमारे पास यहां पर photoshop में यह canvas जो है यह हमारा available है दोस्तो right side पे अगर आप देखें तो यह कुछ और options है जिसना से illustrator में भी मौजूद ही हमारे पास जैसे कि यह color की option है swatches की option है properties जब भी आप कोई चीज बना रहे होंगे तो यहां पर properties में उसकी properties आपको नज़र आ रही होंगी इसके लावा यह color and light adjustments का एक panel मौजूद है layer panel है जो के हम Photoshop में सबसे ज़्यादा यूज़ करने वाले है इसके बार में भी मैं आपको आने वाले lectures में बताऊंगा इसी तरह से हमारे पास यहां पर channels और यह past की options भी मौजूद है तो दोस्तों यह आपका main interface है और अगर आप किसी खास किसम का task perform करना चाहते हैं जैसे आप painting करना चाहते हैं तो यहां से आप painting पे क्लिक करें तो आपके सामने वो options open हो जाएंगी जो painting के लिए ज़्यादा favorable है ज़्यादा required है इसी तरह से यहां पे अगर आप graphics and web के हवाले से काम करना चाहते हैं तो आप यहां पे आपके क्लिक करें तो इस तरह से आपके पास graphics and web की जो required options है वो आजाएंगी same goes for photography तो इन तमाम को भी आप एक बर जो है वो detail में study कर लीजेगा आपको अपने आप समझ में आजाएगा कि जो different sets of options यहां पे बना के रखे हैं जो कि आपके सामने आ जाते हैं according to your requirement फिलहाल में essentials पर जाके click कर रहा हूं and that's all for Adobe Photoshop's main interface तो दोस्तों इस lesson में हम लोग ने Adobe Photoshop के main interface को study किया और हमने देखा कि Photoshop में हमारे पास कौन सी चीज कहां पे available है आने वाले lectures में मैं आप लोगों को Photoshop के हवाले से और बहुत सारी basic और फिर आगे चलके कुछ extensive चीजें जो है वो देने वाला हूं और इन्शाला ताला हम Photoshop को बहुत अच्छे तरीके से सीखने वाले हैं